अगर आपका वेट कितना भी तेज़ी से बढ़ रहा है कोई चिंता ना करें। एक तो सबसे पहले ये करें, सफ़ेद पेठा ले, इसका जूस पिए, सुबह और शाम दोनों टाइम पिए। ये देख लें कैसे पीना आपने, ये देख लें कैसे काटना है, एक बार ज़रा ध्यान से देखें। ये अगर आप जूस पीते हैं तो मोटापे में बहुत अच्छा आराम पड़ता है। जिन-, जिनका मोटापा बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है और थायराइड भी है, तो इसी जूस में आप धनिया का, मतलब धनिया जो हरा धनिया वो ज़रूर डालें, इससे आपको बहुत अच्छा लाभ है। और आमी हल्दी ज़रूर डालें, क्योंकि ये तीन चीज़ आप डालकर अगर पिएंगे तो वेट को ये तोड़ने में बहुत अच्छी मदद करते हैं। और साथ में आयुर्वेद ने जो अच्छी रिसर्च करी है, जो वेट आपका सौ के जी से भी पार हो गया है, लेडीज़ों का मतलब वेट पूरा ये खाल लटक जाती है, मतलब पूरा हो जाता है, गर्दन पूरी सूज जाती है, तो चेहरा भी बहुत जाता है, सूजन बहुत आती है, तो गले पे भी पूरा मतलब गला इतना मोटा हो जाता है। तो लेडीज़ मैं कह रहा हूँ ध्यान से ये अगर जूस तीन बार पिए, बस उसका एक ही नियम है, एक दिन का भी ब्रेक नहीं हो। इसमें क्या होता है, तीन महीने तक नब्बे दिन तक आपने एक दिन भी नहीं छोड़ना होता। अगर आप एक दिन भी छोड़ देते हो तो सेल फिर बढ़ जाते हैं, फिर तेज़ी से रहते हैं एक ही दिन के फ़र्क से। तो इसलिए आपने नब्बे दिन तक लगातार पीना, फिर वेट अपना करें, फिर ति-, दूसरा कोर्स फिर चालू करना है, फिर नब्बे दिन तक का तीन महीने तक लगातार ये तीन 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 महीने का तीन बार कोर्स करना है। तो जितना भी आपका एक्स्ट्रा वेट बढ़ा हुआ है वो धीरे धीरे कंट्रोल करने में मदद करता है। इसमें दो चीज़ का परहेज करें, एक तो ब्रेड ना खाएं, ब्रेड का इसमें सख्त परहेज होता है, और जितने भी ये बिस्कुट विस्कुट होते हैं ये थोड़ा सा छोड़ दें, या आटे के बिस्कुट आप खा सकते हैं। दूसरा चीनी का सख्त परहेज करें, सिर्फ चीनी का सख्त परहेज करें, चीनी ना खाएं। और नमक है जो ये दूसरा नमक, सेंधा नमक खा सकते हैं या लाहौरी नमक खा सकते हैं, इसमें बहुत अच्छा आपको इफेक्ट पड़ेगा। और मान लो आपने छोले भटूरे कभी खा लिए, समोसे खा लिए, तो आपने तुरंत आधा कप या एक कप गर्म पानी उबलता हुआ वो आपने पीना उस टाइम में, तो आपका जो वेट जो कितना भी बढ़ा हुआ, मैं कह रहा हूँ उसकी एक परसेंट चिंता ही ना करें, एक परसेंट भी चिंता ना करें, धीरे धीरे ये घटाने में मदद करता है। और साथ में आयुर्वेदिक डॉक्टरों की जो अच्छी रिसर्च हुई है जो वेट घटाने के लिए है, तो क्योंकि मेटाबॉलिज्म सिस्टम जो ख़राब हो जाता है उसको एक्टिव करने के लिए फिर आयुर्वेदिक दवाई दी जाती है, जिससे सोने पर सुहागा होता है। तो अगर आप ये करेंगे तो कैसा भी वेट हो तो धीरे धीरे कंट्रोल करने में आपको बहुत अच्छी मदद करेगा। तो इसलिए आयुर्वेद का सहारा लें, योग करें, प्राकृतिक चिकित्सा करें। इसमें योग की जो क्रियाएं होती है वो मैं दिखा भी देता हूँ। एक तो पवन मुक्तासन करें, उससे बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। तो पैर ऊपर कर लें, पवन मुक्तासन करें, और एक शयन पश्चिमोत्तानासन, ये दोनों आसन आप देख लें ज़रा ध्यान से, तो इसको आप ज़रूर करें जिनका वेट बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, और पैरों को ऊपर कर लें, मतलब ये इस क्रिया के साथ पवन मुक्तासन करेंगे तो बहुत अच्छा आपको लाभ महसूस होगा। एक तो जो पैरों में आपके सूजन होगी या पैरों में बहुत मोटापन होगा या पैरों में, क्योंकि पैरों में दर्द आने लग जाता है, क्योंकि एक्सेस वेट होने के कारण पैरों में ही दर्द आता है, तो पैरों के दर्द में ये बहुत अच्छा लाभ देता है। इसी में पवन मुद्रा करें और इसी में शयन पश्चिमोत्तानासन, फिर नाम सुने शयन पश्चिमोत्तानासन, ये करें और किसी भी अच्छे योगाचार्य की देखरेख में करेंगे तो और अच्छा लाभ मिलेगा। तो मैं आपको सलाह देना चाहता हूँ, किसी भी अच्छे योगाचार्य की देखरेख में करें तो बहुत ही अच्छा आपको लाभ मिलेगा मोटापा घटाने के लिए।